दो हजार रुपे रोज का कमा सकते हो जी हाँ दोस्त आप वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों जो हमने मुंगफली लाई थी उस बोरे को इसे हमें पानी में डाल देना है पूरी मुंगफली को कोई बड़े बरतन में और पांच मिनट के लिए सिर्फ भीजाना है हमें ठी ठीक है आईए चने के बारे में जान लेते हैं चने का परकरिया किस तरह से है दोस्तों हमें 250 गराम हल्दी लेना है और उसमी आदा किलो नमक एड़ करना है और जड़ासा पानी डाल के उसका गोल हमें बना लेना है गोल बनाने के बात आप देख पा रहे हें दोस्तों यह पूरी आपकी भूनके तयार हो जाएगी ठीक है एक भट्टी बंदे ने लगा रखा है अगर आप चाहें तो आप भी इस तरह से छोटा सा भट्टी बनवा सकते हैं अब बनवाने के बाद मुंफली आपका भून के तयार हो जाएगा 20 रुपे किलो परती के उपर प्राफिट पकड़ा जाए दोस्तो तो ये कुंटल के बाद हमें करना कहा है उनली पैकिजिंग करनी है एक एक किलो की हम इस तरह से पैकिंग कर रहे हैं और ये प्रोड़क हमारा तयार है अब मार्किट में एक दम बेस्ट और नमकीन मुंफली हमारे बनके रेडी है इसी सेम परकरिया से दोस्तो आपको भी कर लेना है वीडि प्रोड़क हम लेंगे जो एक रात के लिए रखा गया था बोरे में उसे निकाल कर इस तरह से हम भूनेंगे और चना का कॉलेटी आप देख पा रहें दोस्तो इस तरह से भूनने के बाद जो चना है हमारा ये अल्रेडी बनके तयार है अब इस चने को हम दोस्तो निकालने के बाद करेंगे क्या इसकी थोड़ी सी चलनी में च्छानेंगे जिससे की जो खराब चने होंगे और अच्छे वाले चने दोस्तो हमारे अच्छे वाले चने की दोस्तो हम पैक करेंगे और उसे भी मार्किट में सेम पर करिये से जिस तरह से हमने मुंगफली पैक की थी और पेक करके मार्किट में दोस्तो इसमें भी आप 20 से 25 रुपे किलो का नफा बड़े आराम से कमा सकते हैं बसरते इस विजनस को सुरू करने के लिए आपको रो मट्रील बड़े आराम से दोस्तो आपके नियर मार्किट में ही होलसेल प्राइज में मिल जाएगा और छोटी सी भटी बनवा सकते हैं और सुरू करके पेक करके अपना बिजनस परते दिन का 2 से 4 रुपे बड़े आराम से कमा सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिए